नमस्ते दोस्तों, जैक Machinery में आपका स्वागत है। अगर आप सीएनसी राउटर लेने का प्लान कर रहे हैं तो हमारे पास तीन अलग अलग तरह के मॉडल है। जैसे आपकी आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, सबसे पहला मॉडल है एस एस मतलब बेस मॉडल सिंपल राउटर, फिर है एच हाई स्पीड राउटर और फिर एक है एटीसी। ये तीनों में क्या डिफरेंस है उसके लिए आपके पास सात अलग अलग पैरामीटर है। सबसे पहला पैरामीटर है कि आपका बिजनेस। अगर आपको सिंपल टू डी कटिंग काटना है, जैसे जाली कटिंग या तो फिर गिटार का बाहर का बॉर्डर काटना है, या तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बनाना है जैसे कि डीजे बॉक्स या तो बच्चों के खिलौने बनाना है, टू डी कटिंग के लिए आप सिंपल राउटर कंसीडर कर सकते हैं। मगर अगर आपको थ्री डी का काम करना है, जैसे कि बड़े बड़े दरवाजे थ्री डी बनाना है, थ्री डी डोर बनाना है, थ्री डी बेड बनाना है, तो उसके लिए स्पीड ज़्यादा चाहिए, तो उसके लिए आप एच मॉडल यूज़ कर सकते हैं। तो हाई स्पीड में एच मॉडल जो है वो बारह हज़ार की स्पीड है, बारह हज़ार एम एम पर मिनट। एटीसी के अंदर भी बारह हज़ार एम एम पर मिनट का स्पीड है, मगर सिंपल राउटर में वो पाँच हज़ार की स्पीड है, पाँच हज़ार एम एम पर मिनट। तो अगर आपको थोड़ा ज़्यादा प्रोडक्शन काटना है या तो थ्री डी का काम करना है तो आप एच या तो एटीसी मशीन कंसीडर कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा पॉइंट है वो है सेफ्टी। तो सिंपल जो राउटर है उसके अंदर फीडबैक सिस्टम नहीं है। फॉर एग्जांपल कोई भी मोटर के ऊपर कोई लोड आ गया तो मशीन अपना काम चालू रहेगा, वो थोड़ा डैमेज हो जाएगा, आपका जो लकड़ा है, बेस जो है प्रोडक्ट है, वो ख़राब होने का चांस है या तो टूल भी टूटने का चांस है, उसमें कोई इंडिकेशन नहीं मिलता है। मगर एच और एटीसी मशीन के अंदर ऑटो स्टॉप का फैसिलिटी है। मीन्स कि कोई भी मोटर के ऊपर अगर कोई लोड आ गया, चाहे वो स्पिंडल की मोटर हो या तो एक्स वाई जेड एक्सिस की मोटर हो, तो मशीन अपने आप स्टॉप हो जाएगा, आगे कोई काम नहीं होगा, मतलब लकड़ा या टूल डैमेज नहीं होगा। तीसरा जो पॉइंट है वो ऑटो टूल चेंजिंग है। आपकी प्रोडक्ट ऐसी ऐसी है जिसमें एक या दो टूल से अपना काम खत्म हो जा रहा है, तो फिर आप एस या तो एच मॉडल कंसीडर कर सकते हैं। मगर कोई प्रोडक्ट ऐसी है जिसमें तीन चार या दो दो से ज़्यादा टूल की ज़रूरत पड़ती है, तो आपको कंपलसरी एटीसी में जाना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल कोई प्रोडक्ट है उसमें आपको बाहर का बॉर्डर वी कार्विंग से करना है, जिसका वी शेप का टूल आता है, बीच में ड्रिल करना है, छोटे ड्रिल करना है, बड़े ड्रिल करना है, या तो फिर आपको एरिया क्लियरेंस करना है जिसमें एंड मिल आता है, बड़ा वाला एंड मिल आता है, तो ऐसी प्रोडक्ट में आप बार बार टूल चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि एस सिंपल राउटर और एच राउटर के अंदर मैनुअल टूल चेंज है। टूल चेंज करने के टूल चेंज करने के लिए फिर पुराना टूल निकालो, नया टूल डालो, टूल ज़ीरो करो और उसके बाद नया प्रोग्राम चढ़ाओ, ये सारी प्रोसेस मैन्युअली करी की जाती है और उसके अंदर कम से कम पाँच से दस मिनट का टाइम लग सकता है। मगर ये सारी प्रोसीजर एटीसी के अंदर केवल 20 सेकंड के अंदर हो जाती है। तो अगर आपकी प्रोडक्ट के अंदर बहुत सारे टूल की ज़रूरत पड़ती है तो आपको ज़्यादा प्रोडक्शन मिलेगा एटीसी के अंदर।
उसके बाद एक और पॉइंट है, वो है ऑटो डस्ट कलेक्शन। अगर आपका कोई मटेरियल ऐसा है जो एमडीएफ टाइप का मटेरियल है जो अपने सेहत के लिए हजारडस है, तो ऑपरेटर ऐसे माहौल में रह के थोड़ा परेशान हो जाता है। तो ओनली एटीसी के अंदर ये फैसिलिटी है कि वो अपने आप जो टूल है उसके आजू बाजू कवर खड़ा कर देगा, कवर नीचे गिरा देगा और जब भी अपना काम खत्म होता है कवर ऊपर चला जाता है। मगर मैनुअल टूल चेंज जो है सिंपल या तो एच राउटर के अंदर आपको टूल लगाने के बाद आपको कवर सेट करना पड़ेगा, वो अपने आप नीचे आना ऊपर जाना नहीं होता है। फिर जब भी आप टूल चेंज करो तो कवर हटाओ, फिर नया टूल डाल के नया कवर लगाओ, तो वो जो डस्ट कलेक्शन का जो कवर है वो अपने आप ऊपर नीचे सेट नहीं होता है, जैसे कि आप वीडियो में भी देख रहे हैं, वो अपने आप ऊपर नीचे नहीं होता है। उसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर आता है वो मल्टीपल ओरिजिन। सिंपल राउटर और एच मॉडल, ये दोनों मशीन में आप एक ही ओरिजिन ले सकते हो, मगर एटीसी के अंदर आप तीन अलग-अलग प्रकार के ओरिजिन ले सकते हैं। इससे क्या होगा, जैसे आपके छोटे-छोटे, आपके बिजनेस में अगर छोटे-छोटे पार्ट्स बनाने हैं तो आप तीन तरह के लकड़े आप पूरे एरिया में रख सकते हैं। जैसे कि एक प्रोडक्ट खत्म होने के बाद मशीन अपने आप दूसरे प्रोडक्ट पे जाएगा, वो खत्म होने के बाद तीसरे प्रोडक्ट पे जाएगा। लास्ट बट नॉट लीस्ट वो है बजट। अगर बजट का लिमिटेशन है तो आप सिंपल या तो एच मॉडल में जा सकते हैं, मगर अगर आपका बजट ऐसा है कि भाई मुझे पूरा फुल फ्लेज, पूरा फुली ऑटोमेटिक मशीन चाहिए, तो आप अपने एटीसी के अंदर जा सकते हैं। ये तीनों मशीन में आप हर तरह के मटेरियल काट सकते हैं, non metal, for example MDF, HDF, PVC, Bakelite, wood, plywood, ये सारे नॉन मेटल, इवन एल्यूमिनियम भी आप काट सकते हैं। ये इसमें मटेरियल के साथ कुछ लेना देना नहीं है, मगर अगर आपको थोड़ा स्पीड का ज़्यादा ज़रूरी है तो, तो आप एच मॉडल में जाइए। और आपका मल्टी टूल का ज़रूरत है, सेफ्टी में, फुली ऑटोमेशन में, अगर आपको यूज़र फ्रेंडली चाहिए, ऑपरेटर आदमी के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंसी ना हो ऐसा चाहिए, तो आप एटीसी के अंदर जा सकते हैं।